आज का ये वीडियो उन सभी के लिए काफी important होने वाला है जो या तो किसी industry में work करते हैं या फिर वो किसी electrical job के लिए interview देने जा रहे हैं क्योंकि दोस्तों इस वीडियो के नरा में काफी important सवाल के उपर बात करने वाले हैं जैसा कि हम सभी को पता है industry के अंदर जो भी हमारी machine है उस machine को automatic करने के लिए जो उपकरन सबसे पहले उप्योग में लिया जाता है वह होता है हमारा contractor अब जिस contractor का हम उप्योग करते हैं इन contractor के उपर ही अलग अलग तरीके से इसके types के बारे में बताया जाता है जैसी कि किसी contractor पर आपको AC1 लिखावा देखने को मिल सकता है कही दोस्तों आखिरकार contractor पर लिखी AC value हमें किस बारे में बताती है और हमें contractor को select करते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए इस सभी के बारे में आपको इस वीडियो में पता चलने वाला है तो भीना जाद देडिकरे वीडियो को start कर लेते हैं दोस्तों वीडियो के starting में मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो contractor होते हैं इनको हमारे load के types के according कई तरीके से बाटा जाता है वैसे तो दोस्तों यह contractor AC1 से लेकर AC15 तक कई अलग अलग range बाते हैं लेकिन आपको जो mostly industry में देखने को मिलेगा वो आपको AC1, AC2, AC3, AC4 के अलावा AC6 से AC6B और AC11 इस सभी contractor का frequently उपयोग होता हूँ देखने को मिलेगा तो इसलिए हमें सभी contractor का क्या उपयोग है और कौन सा कहां लगाए जाता है वो पता होना चाहिए दोसो सबसे पहले मैं आपको आसान सब्दों में यह समझाने के कोशिश करता हूँ कि कौन्टेक्टर पर लिखिए AC वेल्यू हमें किस बारे में बताती है तो दोसो जैसा कि आप सभी को पता भी है कि हमारे जो electrical के load होते हैं यह कई अलग-अलग types के होते हैं जैसे अगर मैं दो अलग-अलग motor है इन दोनों motor के लिए अलग-अलग type के contactor का हम इसमाल करेंगे इसके अलावा हमारे electrical में रजिस्टिव लोड भी होते हैं जैसे कि हमारे bulb हो गया हीटर हो गया तो इस तरीके के load के लिए हम अलग contactor का उप्योग करते हैं तो दोसा आपको बस इत्ता पता होने चाहिए कई different types के load होते हैं और जब वह सभी load चलते हैं तो उनका जो current लेने का वे होता है कि वह कितने current को लेंगे किस तरीके से current लेंगे उसकी characteristics बिलकुल अलग-अलग होती है तो इसलिए इन सभी load के लिए अलग-अलग type के contactor बनाए गया है हम सबसे पहले बात करते ह आखिरकार AC1 जो contactor होता है इसका उप्योग कौन से load के लिए किया जाता है तो जो भी आपको इस तरीकी के AC1 contactor के देखने को मिलते हैं इन contactor का इसमाल हमारा non inductive load के लिए होता है मतलब कि हमारे जो resistive load होते हैं अगर मैं आपको resistive load का उधारन बताऊं तो जैसे कि हमारे बल load को चलाने के लिए contactor का हिस्तमाल करेंगे तो उस जगह हम AC1 type के contactor का हिस्तमाल करेंगे इसके बाद में दोस्तों नेश्ट आता है हमारा AC2 type का contactor तो दोस्तों इस contactor से जुड़े वे कहीं सारे question आपसे अलग अलग तरीकी से इंटरू में पूछे जा सकता है सबसे पहले हम इस contactor उप्योग के बाद करें तो इसका जो उप्योग किया जाता है वह किया जाता है हमारी जो slip ring induction motor होती है उसको operate करने के लिए उसको चालू बंद करने के लिए अब आपसे interview में कई बार उल्टे तरीके से भी question पूछा जाता है वो पूछ लेते कि slip ring motor के लिए कौन से type के contactor का इसमाल किया जाता है तो आपको याद दखना है कि slip ring motor के लिए AC2 type के contactor का इसमाल किया जाता है इसके बाद में दोसों next आता है हमारा AC3 type का contactor और यही contactor हमारी industry में सबसे ज़्यादा उप्योग होता है और इसके पीचे का region simple सा है हम सभी जो industry के अंदर contactor का mainly जो उप्य है हमारा AC3 type का contactor दोस्तों मैं यहाँ पर आपका एक और सवाल क्लियर करना जाता हूं कहीं सारे लोग के मन में एक यह भी question आता है कि क्या हम हमारे AC3 contactor की जगे AC1 contactor का इसमाल कर सकते हैं या फिर हमारे AC1 contactor की जगे AC3 contactor का इसमाल कर सकते हैं और यह सवाल लोग के मन में इस इसलिए आता है क्योंकि कहीं सारे कॉंटेक्टर पर AC1 और AC3 दोनों वैल्यों लिखी रहती है जैसे कि आप इस कॉंटेक्टर रुपी भी देख सकते हो इस पर लिखावा है हमारा AC1 भी और AC3 भी तो अब सवाल यही है कि क्या इस कॉंटेक्टर पर मैं AC1 टाइप के लोड मतल होती है जैसे कि अगर आप देखोगे इस पर साफ लिखा हुआ है कि अगर आप इस पर AC1 टाइप के लोड को चलाते हो मतलब हीटर रजिस्टिव लोड चलाते हो तो उस केस में आप इस कॉंटेक्टर पर 45 एंपेर तक के लोड को कनेक्ट करा सकते हो लेकिन वहीं अगर जबावी जवाब मिल क्या होगा आप जब भी AC3 के जगे AC1 कॉंटेक्टर को लगा रहे हो तो आप उस समय देख लीजिए कि यहां पर दूसरे लोड के लिए कितनी एंपेर रेटिंग दी गई है इसके अलावा दोस्तों मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूं कई बार हमारा जो कॉंटेक्टर होता है इस कॉंटेक्टर के साइड में नहीं लिखा रहे था कि इस पर AC1 टाइप के लोड के कितने एंपेर में जोड सकता हूं तो उस case पर हमारे इस कॉंटेक्टर साथ में जो हमें बुकलेट मिलती है चोटी सी उसके अंदर अगर आप देखोगे तो वहाँ आपको different types के load के लिए ampere rating दी जाती है तो वहाँ से भी आप जाके check कर सकते हो तो दोस्तों अभी तक हमने AC1, AC2, AC3 contactor की बात कर ली जिसमें AC1 था हमारा resistive load के लिए AC2 था हमारा slipering induction motor और AC3 था हमारी squire gauge induction motor के लिए इसके अलावा दोस्तों next हम बात करते हैं AC4 type के contactor की तो दोस्तों AC4 था हमारी squire gauge induction motor के लिए ही किया जाता है तो दोस्तों इस contactor का उपयोग आपको पता होना काफी ज़्यादा जरूरी है क्योंकि कहीं सारे लोग इसके बारे में confused रहते है आप सभी को पता होना चाहिए कि AC4 जो contactor उपयोग किया जाता है वह किया जाता है हमारी squire gauge induction motor के लिए है अब यहाँ पर confusion लोगों के मन में क्या रहती है वो बोलते हैं कि हमने AC3 contactor को ही हम squire gauge induction motor के लिए ही तो उपयोग करते हैं तो क्या हम AC4 को भी कर सकते हैं मतलब कुछ ऐसी जगे आपने लगा रहे हैं कि जहां पर आपको बार-बार on-off करनी है हर second में motor को दो-तिन बार बंद चालू करना है तो अगर आप ऐसी जगे squire gauge induction motor को लगा रहे हो जैसे हमारी crane हो गई तो उस जगे आप AC4 type के contactor का इस्समाल करेंगे तो AC4 contactor का इस्समाल सिंपल सा है ऐसी जगे जहां पर हमाई squire gauge induction motor को इंचिंग के तोर पर उप्योग कर रहे है दोस्तों यहां पर मैं एक और छोटी सी बात के लिए करना चाता हूँ कि आखिरका crane के अंदर हम AC4 contactor क्यों लगाएंगे crane के अंदर हमारी slip ring motor लगी होती है और slip ring motor के लिए तो हमने देखा AC2 contactor लगाना चाहिए तो दोस्तों मैं आपको बताना चाता हूँ कहीं सारी industry के अंदर छोटी load capacity की crane का भी स्माल किया जाता है और उन crane में कहीं cases में हमारी slip ring induction motor का उप्योग नहीं किया जाता इन चारो contactor के बाद में industry में आप सबसे ज़्यादा जिस क्वांट्रक्टर ओप्योग होता हूँ देखोगे वह देखोगे दोस्तों AC6B यहाँ पर आपको ध्यान रखना है दोस्तों AC6B के अलावा AC6A टाइप का भी contactor आता है इसमें जो 6A टाइप का जो contactor होता है वो होता है हमारे transformer को switching कराने के लिए जो हमारे छोटी साइज के transformer होता है उनको switching कराने के लिए AC6A टाइप का contactor होता है लेकिन जो AC6B contractor होता है जो की अभी मेरे पास में available भी है मैं आपको दिखा सकता हूँ यह लिखावाई AC6B तो यह जो contractor होता है AC6B टाइप का इसका इसमाल क्या जाता है हमारे power capacitor को on off करने के लिए अगर आपके industry में लगे capacitor panel में जाके देखोगे capacitor को on off करने के लिए कौन से contractor का इसमाल क्या जा रहा है तो उस contractor का type होगा हमारा AC6B तो अब आपको यह भी पता चल गया कि capacity load है तो हमारा contractor लगेगा AC6B और आखरी के अगर मैं आपको एक और contractor के बारे बताऊं तो आप सभी कई बार देखोगे कुछ contractor ऐसे होते हैं जिनके ओपर AC11 लिखा होता है यह AC11 type के contractor क्या है तो दोस्तों यह जो contractor होता है इनके ओपर कोई भी power का terminal नहीं होता मतलब कि इस contractor हो इसमाल सिर्फ आप control की wiring करने के लिए कर सकते हो मतलब इस type के contractor के जो terminal होते है इनमें आप ज़्यादा करण को flow नहीं करा सकते क्योंकि यह जो contractor होते है यह सिर्फ control के बने होते हैं आपने कई बार सुना है हमारे Contactors 2 type के होते हैं एक होता है power sentor एक होता है is control का contractor घ्र clicking का week For Cuと you control का тогда होता है वह होता है हमारा AC 11 type तो दोस्तों यहीं सारी कुछ important बाते थी जो आपको capacitor के के बारे में पता होनी चाहिए मैंने आपको कैपेसिटर के टाइपस के साथ सत और भी कुछ जरूरी जो बाते इन से जुड़ी होती है वहाँ बतानी की कोशिश करी उमीद करता हूँ आज का यह वीडियो को काफी पसंद आये होगा आपको यह वीडियो कैसा लगा प्लीज ए नहीं धन्यवाद